अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं Nida and welcome to my channel only foody. आज आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही यूज़फुल किस्म का तरीका टमाटर को किस तरीके से सेव कर सकते हैं। जब टमाटर सस्ते हों आप तब भी इनको इस तरीके से बना के फ्रीज़ कर सकते हैं और जब आपको ज़रूरत हो आप यूज़ कर सकते हैं। मेरे पास जो है छः किलो टमाटर हैं, आप इनको चाहें तो एज it is भी फ्रीज़ कर सकते हैं और जब आपको ज़रूरत हो आप इसको हल्का सा वॉश करें तो इसका पूरा छिलका जो है वो रिमूव हो जाता है। बट इसके अंदर होता ही है कि बाज़ दफ़ा आप टमाटर लेते हैं वो किसी किसी जगह से गले हुए भी होते हैं या ख़राब होते हैं, तो जब आप इसको फ्रीज़ कर देते हैं फिर वो गला हुआ पार्ट आप उतार नहीं सकते और वो गलती से बाज़ दफ़ा आप यूज़ कर लेते हैं। सो जो तरीका मैं आपको बताने वाली हूँ वो बहुत ही सेफ़ है। तो सबसे पहले जो टमाटर का हमने जो टॉप है वो रिमूव कर लेना है अच्छे से। इस तरीके से इसका टॉप रिमूव करके आप इसको इस तरीके से काट लें, दो हिस्सों में कर लें या it's totally depends on you, आप चाहें तो इसके चार हिस्से भी कर सकते हैं। तो टमाटर जो हैं वो मैंने सही से काट लिए हैं। साथ ही साथ इसके अंदर जाएगा दही, तीन से चार टेबल स्पून हमें दही चाहिए होगा इसके लिए, जो कि इसके फ्लेवर को मज़ीद इन्हांस कर देगा। और तो जी मैं इसमें टमाटर ऐड कर दूंगी सारे। तो ये टमाटर डालने के बाद अब इसमें दो टेबल स्पून जो है मैं दही के शामिल कर दूंगी। तो अब हम चला देंगे ब्लेंडर को अच्छे से, इसको ब्लेंड कर लेंगे हम। हमारी tomato puree बन के हो गई है बिल्कुल तैयार। आप चाहें तो इसको इस तरीके से कंटेनर्स में डाल के भी फ्रीज़ कर सकते हैं और आप चाहें तो इसको इस तरीके से आइस ट्रे के अंदर डाल के क्यूब्स की फॉर्म में भी रख सकते हैं। बट मेरे पास टमाटर ज़्यादा थे, सो ये idea it's not good for that. अगर आपके पास थोड़े टमाटर हैं, किलो डेढ़ किलो के, तो फिर आप इसकी आइस क्यूब्स बना के आप रख लें और आप डायरेक्ट भी टमाटरों को फ्रीज़ कर सकते हैं जिस तरीके से मैंने किए हैं। मैंने इस तरीके से भी फ्रीज़ करके रखे हुए हैं। बट इसमें आपको ध्यान ये रखना पड़ेगा कि अच्छे से टमाटरों को वॉश करके और कोई भी टमाटर इसके अंदर जो है वो गला हुआ ना हो, क्योंकि जब आपने इसको फ्रीज़ कर देना है तो इसका गला हुआ पार्ट आप रिमूव नहीं कर सकते और वो एज it is इस्तेमाल करते हुए आपको पता भी नहीं चलता और इसी तरह वो हम इस्तेमाल कर लेते हैं। तो इसलिए इस चीज़ को आपने अवॉइड करना है। तो उम्मीद करती हूँ आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अपने रमज़ान को और अपने लाइफस्टाइल को ईजी बनाएं only foody के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।